Dear friends, मैं Dr. Paon Bas definitive, आपका स्वागत करता हूँ का? Friends, मैं एक चोटी से रिख्वेस्ट ये दिये, कida आपने Ċनल को सबस्क्राइब नहीं के? तो चैनल को सब्सक्राइब करें, Like करें, Share करें, जितना हो सकता है okay? Friends, आज हम Bio clinchnology में Metabolism क्या होता है, और metabolism का concept क्या चलता है हम यह चीज़ पढ़ने वाले हैं फ्रिंट ध्यान दीजेगा जैसा कि हमें बहुत simple तरीके से बात करते हैं जैसे हमने खाना खाया खाना खाया that is the food food हमारा मुह के थुरू चबाके हमने stomach में गया स्टमक से होता हुआ वह intestine में गया आदमें द्यान दीजेगा food में हमने क्या क्या लिया सब्सक्राइब था प्रोटीन था और लिपिड था ओके और intestine और stomach में carbohydrate convert हो गया simple sugar में protein convert हो गया amino acids में और lipid convert हो गया fatty acid and glycerol में ओके अब यह तीनों चारों जितने वह intestine में क्या हो जाएंगे उसका absorption हो जाएगा absorption होने के बाद में जैसे absorption हुआ blood circulation में पहुंच गया blood circulation में पहुंच गया blood circulation से ultimately कहां पहुंचा हो हार्ट के पहुंच गया क्या पहुंच गया simple sugar amino acid and fatty acids ओके हार्ट ने क्या किया pump किया और पूरी body में haul body में पहुंच गया क्या simple sugar amino acid and fatty acids means different different systems में जैसे digestive system कहूंगा चाहे reproductive system कहूंगा चाहे urinary system कहूंगा या nervous system कहूंगा सारे system की बात कर रहे हैं basically systems किसका बना होता organs means organ के पहुंचा organ से कहां पहुंचा tissues में पहुंचा tissues से ultimately कहां पहुंच गया cell के पहुंच गया अदर लोग सेल के पास simple sugar पहुंच गया amino acid पहुंच गया फाटि अधर पहुंच friends cell के अंदर पहुंच गया मतलब बड़ी की जितने भी cells सबी cells के पहुंच गया वहां पहुंचने के बाद में उसका होता वह पहुंचने के बाद में Supa क्या होता है that comes अंदर metabolism okay जैसा कि सेल के अंदर क्या पहुंचा सिंपल सुगर ऐमिनो आसेड फाटी आसेड एंड डीसरों तो क्या होगा फेंट देहां दीजिएगा यह दिसेंपल सुगर होगा तो क्या होगा बॉड़ी में जाने के बाद में पाईरुविक आसेड में कनवर्ट हो जाएगा किसमें कनवर्ट हो रहा है है आए पाईरुविक आसेड में ओके यह बहुत सेपल सा प्रोसीजर है र। मतलब सेपल सुगर किसमें ब्रेक डाउन हो गया पाईरुविक आसेड में फ्रेंड्स कि अगे और देखना ही जदी यदि एमिनो असिड है यह दी एमिनो असिड है तो होकि तोट्ट करन आप knife कि किसे आफाउंड़ क्योंको करें चाहिंचन प्रोन एंट पर निट्विक करने क्रिंट टनकिज में Guess आफ thousand Ah screens YouTube ऐसरा तो इस सब्सक्रारू परें नटिठ really अब इस एसे टाइल को एंजाइम एसे बहुत सारे प्रोसीजर होते हैं एक प्रोसीजर तो होता है कि वह कारवर डायोकषड बना दे वाटर मॉलेक्विल बना दे एटीपी बना दे तो यह हो गया इसका ब्रेग डाउन जो मेंस एसे टाइल को एंजाइम ऊप्रीगड डाउन हो गया अ इसिटाइल को थे और वाटर मॉलेक्विल टाइब कि मॉलेक्च भलाव ठिल्मक देमिलख्ण भीडर है इसटो यह बना रहा है आसीट साल آइसिटाइल को एंजाइम एसे इसए तो लोन धर गना रहा है एसी टो एसीटाइल को एंजल से मेवालोनेट मेवालोनेट से क्या बन रहा है ऐस्टी से क्या बना रहा है आइसोएड़ भimming कि पाइड फाइन वैजरू स्क्रा मिर धीया बनाता है विटामीन की क्या बनाता है विशाएस्टिरोल ओर्मौन और मिर्मी और में इसेटिरोल की बनाता है है कि एंग इंग दृकताई है कि सिद выглядит चीज फिर आता है एसीटो एसीटल को एंजयम क्या बनाता है एक फाटी आसट करता है तो यहां पर मैंने आपको क्या बताया देखना यहां पर बनना बताया सिम्पल सी में बात करता हूँ तो इस जगे भी ये breakdown हो रहा है ठीक है breakdown हो रहा है क्या molecule toot रहा है similarly यहां पर भी molecule breakdown हो रहा है breakdown हो रहा है okay breakdown का मतलब तूट रहा है अगिन एसिटाल को एंजाई में यहां पर breakdown हो रहा है clear है now friends घ्यान दीजिएगा breakdown का मतलब क्या होता है एक बहुत अच्छा वड़ा था क्याटाबॉलिक bigger molecules smaller molecule में टूटता है breakdown हो रहा है come to the next यादि मैं इस इधर वाले बात किर रहा हूँ तो यहां इस तरफ क्या हो रहा एसिटाइल को एंजाइम दो कार्बन वाला है यहां पर बड़े कार्बन वाले molecule बन रहे है मतलब synthesis हो रहा है synthesis हो रहा है friends में द्यान देजएगा synthesis हो रहा है synthesis हो रहा का मतलब क्या होता है that is ANABOLISM न आ बहुँद चीटकर तो द्यान दीजिएगा catabolism होता क्या है catabolism equal to catabolism equal to एनाबोलिज्म प्लस केटाबोलिज्म बहुत सारे स्टुडेंट्स को यह क्लियर नहीं होता की केटाबोलिज्म क्या होता है एनाबोलिज्म क्या होता है मेटाबोलिज्म क्या होता है मेटाबोलिज्म क्या होता है मेटाबोलिज्म कंसेश्ट फू वर्ड दाट इस एनाबोलि विसमें यह पूरा प्रोसेस जो मैंने मॉलेकुलर की बात कई यह पूरा प्रोसेस कहां होता है कि माइड यह पूरा सेल में होता है और यह सेल में किस किस तरीके से होता है यह चीज हम डिटेल में इंड्यूजवल पास में पढ़ेंगे तब हम डिटेल में पढ़ेंगे यह है हमारा पूरा का मतलब कैटाबोलिजम क्या होता है एनाबोलिजम क्या होता है बॉडी में जाके वो किस तरह स सब्सक्राइब करें अपने चेनल को सबस्क्राइब नहीं क्या थो बेल आइकन को इनेबल करते हुए चैनल को सब्सक्राइब करें, सेब करें और कमेंट करें, लाइक करें, यह हमारा मॉन्टी मिशन है, थैंक्यू फ्रेंड्स